और गर्मियों की छुट्टी के बारे में जो है कि वो डेट जो डाला गया है पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई का एक महीने का छुट्टी, वो तो बिल्कुल लॉजिकल नहीं, क्योंकि उस वक्त उतनी गर्मी नहीं होगी जो जून जुलाई में गर्मी पड़ती है। तो फिर बच्चे की पढ़ाई उस समय आपको स्टॉप करानी होगी क्योंकि बच्चे गर्मी में आएँगे नहीं।
हम लोग तो चलिए चले आएँगे, गर्मी छुट्टी है, कोई भी फेस्टिवल है हम लोग चले आएँगे। या फिर हम लोग सी एल ले लेंगे, छुट्टी ले लेंगे उस दिन, नहीं आएँगे, लेकिन बच्चे तो बिल्कुल ही नहीं आएँगे।
बच्चे नहीं आएँगे।
बच्चे नहीं आएँगे, बिल्कुल ही आदेश को वापस लेना चाहिए।
आदेश को वापस लेना चाहिए। क्या नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities को।
हाँ जी।
मेरा नाम अभिषेक है। बिहार में शिक्षा विभाग में कैलेंडर जारी हुआ है, एकेडमिक कैलेंडर जारी हुआ है, जिसमें कई छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। हिंदू पर्व की कई छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है, जिसको लेकर काफी विवाद में है। ऐसे में हम शिक्षकों से बातचीत करेंगे, क्योंकि शिक्षकों में नाराजगी है, क्योंकि उन्हें जो पहले छुट्टियां मिलती थी वो उसे रद्द कर दिया गया है। ऐसे में क्या कहेंगे इस आदेश को लेकर जो कैलेंडर जारी हुआ है?
इस यह छुट्टी जो है सही नहीं है। बहुत सारा पर्व में छुट्टी काट दिया गया है। जो पहला कैलेंडर वो जारी होना चाहिए। इस नाखुश हम लोग हैं।
नाखुश हैं आप लोग?
नाखुश हैं।
आदेश को बदलना चाहिए, कैलेंडर छुट्टियां मिलनी चाहिए।
बदलना चाहिए। छुट्टी मिलना चाहिए। जो दो हज़ार तेईस का छुट्टी है वो लागू होना चाहिए।
क्या लगता है छुट्टियों में बच्चे आते हैं कि नहीं? क्योंकि रक्षाबंधन में आप लोग
कभी नहीं आते, नहीं आया। पिछले सब पिछले देख लीजिए रक्षाबंधन में एक भी बच्चा नहीं आ पाया। तो हम लोग खोल कर क्या करेंगे?
क्या कहेंगे जिस तरीके से एकेडमिक कैलेंडर जारी हुआ है 2024 को लेकर, छुट्टियों को लेकर?
आ, सर मैं तो बस इतना ही कहना चाह रही हूँ कि ये कैलेंडर तो बिल्कुल ही आ, अच्छे ढंग से नहीं बनाया गया है, क्योंकि कैलेंडर में कुछ ऐसी छुट्टियाँ डाल दी गई है जो पहले नहीं होती थी और अब स्पेशली वो छुट्टी को बढ़ाया गया है। और गर्मियों की छुट्टी के बारे में जो है कि वो डेट जो डाला गया है पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई का एक महीने का छुट्टी, वो तो बिल्कुल लॉजिकल नहीं, क्योंकि उस वक्त उतनी गर्मी नहीं होगी जो जून जुलाई में गर्मी पड़ती है। तो फिर बच्चे की पढ़ाई उस समय आपको स्टॉप करानी होगी क्योंकि बच्चे गर्मी में आएंगे नहीं। तो ये छुट्टी तो ऐसी ही गई बर्बाद एक महीने की। उसके बाद टीचर्स को आप फोर्स कर रहे हैं कि गर्मी की छुट्टी में वो आए, उस छुट्टी में वो क्या करेंगे। दूसरी नंबर ये है कि एकेडमिक कैलेंडर जो बना है उसमें पर्व के दिन हमें स्कूल आना है, फिर हम हम तो आ जाएंगे क्योंकि हम तो टीच शिक्षक हैं, हमें तो हर चीज़ करना है आदेश के अनुसार, लेकिन क्या पेरेंट्स अपने बच्चों को उस दिन भेजेंगे स्कूल, ये एक सवाल है। इसलिए इस एकेडमिक कैलेंडर में सोच समझ के संशोधन करना ही चाहिए गवर्नमेंट को।
क्या कहेंगे जिस तरीके से आदेश हुआ, जारी हुआ है कैलेंडर?
आदेश तो बिल्कुल ही गलत है। हम लोग तो चलिए चले आएँगे, गर्मी छुट्टी है, कोई भी फेस्टिवल है हम लोग चले आएँगे। या फिर हम लोग सी एल ले लेंगे, छुट्टी ले लेंगे उस दिन, नहीं आएँगे, लेकिन बच्चे तो बिल्कुल ही नहीं आएँगे।
बच्चे नहीं आएंगे।
बच्चे नहीं आएँगे, बिल्कुल ही आदेश को वापस लेना चाहिए।
आदेश को वापस लेना चाहिए। क्या
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल इन सब सभी सर के बातों से हम सहमत हैं और ये छुट्टी जो है इनको इसमें संशोधन करने की ज़रूरत।
कभी भी।
बच्चे आते हैं छुट्टी?
नहीं बच्चे नहीं आती हैं तो मान लें हम लोग चले आएँगे तो उस दिन बच्चे नहीं रहेंगे तो हम लोग क्या पढ़ाएँगे वहाँ पे? यहाँ आके क्या करेंगे हम लोग?
आदेश वापस होना चाहिए।
हाँ इसमें संशोधन कर करना चाहिए और इसमें बदलाव होने की ज़रूरत है।
और हम ये भी फोर्स नहीं कर सकते हैं कि जैसे कि अभी एक नया नियम बना है कि तीन दिन अगर कोई बच्चा नहीं आ रहा उसका नाम काट दिया जाए, तो फेस्टिवल के दिन हम उनको फोर्सफुली नहीं बुला सकते। अगर वो दो दिन कंटिन्यू आए थे और पर्व में नहीं आ रहे हैं तो फिर उस बेसिस पे उनका नाम भी नहीं काटा जा सकता। तो ये तो बिल्कुल ही कैलेंडर में चेंजेस की ज़रूरत है और होना ही चाहिए। गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि टीचर्स से टीचर्स की तरह काम लिया जाए।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहा है, शिक्षक गुस्से में है, साफ-साफ कह रहे हैं कि आदेश को संशोधन करना चाहिए और जिस तरीके से पहले से छुट्टियां थी उन्हें रखना चाहिए, क्योंकि बच्चे ही नहीं आएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग किसे पढ़ाएंगे। तो बने रहिए live cities के।